पानी तलक के लिए हमारे बच्चे यहाँ प्यासे मर जाते, पानी भी नहीं आता आठ आठ दिन। आज तक हमारे बच्चों के लिए कोई सरकारी नौकरी नहीं मिली, कुछ भी नहीं करा हमारे लिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Saugandh TV और मैं हूं आपके साथ आस्था तिवारी। अगर बात सियासी महकमे की करें तो लगातार मौसम बदलता इसमें दिखी जाता है। राजनीति में नेताएं आरोप प्रत्यारोप के सिलसिले में घिरे रहते हैं। अब ऐसे में हाल ही में केजरीवाल पर लगे आरोप कि उन्होंने जो है अपने घर को रेनोवेट करवाने के लिए 45 करोड़ रुपए खर्चे कर दिए हैं, तो जिसको लेके बीजेपी घेर रही है। अब आम आदमी की क्या रा-, कुछ राय है, हम आपको बता देते हैं। माता जी, क्या नाम है आपका?
हमारा श्रीमती।
श्रीमती, क्या लगता है आपको जिस तरीके से केजरीवाल पर आरोप लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने जो है सरकार लॉकडाउन के समय कोरोना काल में कुछ काम नहीं किया, लेकिन अपने घर के बंगले को जो है बनाने के लिए 45 करोड़ रुपए खर्चे कर दिए, आपको क्या लगता है?
सही है।
सही है। केजरीवाल ने काम नहीं किया?
नहीं, जो
क्या-क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है आपको?
सब चीज़ के है सामना
जैसे कि?
कि ना देखो कोई कुछ भी नहीं कर रहे हैं। रोड बनाने का तीन गाड़ी आई, वो भी चार दिन लिए वहाँ खड़ी रही, कुछ भी नहीं हुआ।
हम्म, कुछ भी नहीं हुआ। कोरोना काल की बात करें तो जिस क्या कोरोना काल में सारी सुविधाएं आप लोगों को उपलब्ध हुई थी?
नहीं हुई।
नहीं हुई। अच्छा, तो और जिस तरीके से लोग लगातार उन पर आरोप लगा रहे हैं, आपको क्या लगता है कि जब से वो केजरीवाल जी जो हैं सीएम पद पर आए हैं, वाकई भ्रष्टाचार के मामले कम हुए हैं दिल्ली में?
हुए हैं।
दिल्ली में कम हुए हैं। अच्छा, लेकिन जिस तरीके से आपने बताया कि सड़कें नहीं बन रही हैं, रोडें खराब हैं, उसको लेके सुनवाई नहीं करते, रोजगार को लेके आपको क्या लगता है, रोजगार के मुद्दे पे बात करते हैं केजरीवाल?
नहीं करते हैं।
नहीं करते हैं, संतुष्ट नहीं है उनके कामों से।
नहीं।
अच्छा, तो देखिए जैसे कि इनका कहना है कि वाकई संतुष्ट नहीं, और लोग जान लेते हैं। क्या लगता है भाई साहब आपको कि जिस तरीके से केजरीवाल पर आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने लॉकडाउन के समय जो है अपने घर को रिनोवेट करवाने के लिए 45 करोड़ रुपए खर्चे किए हैं, बीजेपी पूरी तरीके से घेर रही है, आपको क्या लगता है ये आरोप सही है?
गलत है, गलत
गलत है। क्यों गलत है? तो फिर क्यों बीजेपी इस तरीके से उनको घेर रही है और बोल रही है कि कोरोना के समय काम नहीं कराया गया है?
है। अब ये तो वही जानते हैं, हम तो कुछ जान नहीं पाते।
अच्छा, लेकिन अगर बात की जाए तो वाकई आम आदमी पार्टी जो है दिल्ली की जनता के लिए काम की है।
हाँ, काम कर रही अच्छा काम कर हर चीज़ काम अच्छे किए हैं, पानी दिया, बस लाइन फ्री कर रखी है, सब कुछ फ्री कर रखा है।
अच्छा, कौन-कौन से काम से संतुष्ट हैं आप उनके? हम्म, जो राजनीति दल हैं, आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला चलता रहता है। हाल ही में आरोप लग रहा है कि 45 करोड़ रुपए खर्चे कर दिए केजरीवाल ने अपने घर को बनवाने के लिए। क्या वाकई सही है ये सब?
ये पता नहीं जी, अब राजनीति तो राजनीति है।
हाँ,
हम लोगों को क्या करा, हम लोग हमारे लिए तो कुछ भी नहीं करा धोबी घाटों के लिए।
कुछ नहीं करा।
हमारे धोबी घाटों के लिए तो कुछ भी नहीं किया, किसी मंत्री ने नहीं किया हमारे लिए।
अच्छा, किसी मंत्री ने कोई काम नहीं किया, चाहे वो केंद्र की सरकार हो चाहे दिल्ली सरकार हो,
नहीं जी, चाहे हाँ कोई सी भी सरकार हो, किसी ने नहीं किया हमारे लिए आज तक।
कोई पूछता तक भी नहीं आके।
कोई पूछने नहीं आता कि तुम मर रहे हो कि अब जी रहे हो।
अच्छा,
हाँ, अब पानी तलक के लिए हमारे बच्चे यहाँ प्यासे मर जाते, पानी भी नहीं आता आठ आठ दिन, आठ आठ दिन पानी नहीं आता मैडम।
लेकिन बोला तो ये जाता है कि केजरीवाल ने पानी और बिजली सारी व्यवस्थाएं करा
अरे सब चीज बोल रहे, कोई भी पार्टी आए बस वोट लेने के टाइम पे हाथ जोड़ के आ जाते हैं क्या वोट दे दो जी हमें, आपको हर एक चीज़ बना के देंगे।
वोट दे दो बस।
आज तक नहीं दिया, सत्तर पिछहत्तर साल की उम्र है हमारी, आज तक हमारे बच्चों के लिए कोई सरकारी नौकरी नहीं मिली, कुछ भी नहीं करा हमारे लिए, कुछ भी नहीं करा, कुछ भी नहीं।
हम्म, रोजगार की व्यवस्था भी नहीं उपलब्ध कराई, कुछ भी नहीं।
हमारे धोबी घाट तोड़ दिया, हमारे भाई बहन बेचारे भूखे मर रहे हैं।
क्यों तोड़ क्यों दिए?
पता नहीं अब बिल्डिंगें बन रही है यहाँ पे,
विकास के नाम पे सब तोड़ते जा रहे हैं, तो मुआवजा मुआवजा नहीं दे रहे हैं।
विकास के नाम पे सारा हमारा बर्बाद कर रखा है। कुछ भी नहीं दे रहे जी हमें, कुछ भी नहीं दे रहे हमें।
अच्छा,
दूर जाके दे रहे हैं।
क्या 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 कह रहे हैं? हाँ, बताइए।
मुआवजा भी दे रहे हैं तो इतनी दूर दूर जाके दे रहे हैं, यहाँ काम का ज़रिया नहीं है कुछ भी।
अच्छा,
काम भूखा प्यासा रहे इंसान, काम धंधा नहीं है कुछ भी,
कोरोना काल में वाकई काम की है सरकार कि कुछ नहीं की है?
कुछ भी नहीं करा है, कुछ ही नहीं करा।
हमारे लिए कुछ नहीं किया, बस वही राशन पानी दिया जो दिया बस।
हाँ,
तो क्या लगता है
किया ही होगा शराब वाले जो जितने मर रहे हैं शराब पी पी के।
पी पी के क्या शराब बैन होनी चाहिए?
और क्या,
क्या लगता है?
और होनी चाहिए बैन तो होनी चाहिए शराब तो
शराब की वजह से कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है?
बहुत ज़्यादा।
कौन कौन सी दिक्कतें हैं?
ये शराब पी पी के जैसे आदमी घरों में पैसे नहीं देते, कुछ नहीं करते हैं, पी पी के कलेश करते हैं, सड़कों पे पड़े रहते हैं।
हम्म हम्म
क्या करें, बच्चे भूखे रह रहे हैं इस वजह से।
हम्म। आम आदमी पार्टी जो फ्री बिजली और फ्री एजुकेशन को लेकर के
कुछ भी नहीं है फ्री, ये तो ये तो सर्दी में बिजली फ्री कर देते हैं, जैसे सर्दी में बिजली लाते नहीं है तो उसके बाद फिर यूनिट ख़त्म कर देते हैं, सारी ख़त्म कर देते हैं सारी।
फिर यूनिट खत्म कर गरीबों के लिए कुछ कोई सुनवाई नहीं, कोई सरकार नहीं, कोई कोई सुन नहीं रही, चाहे वो बीजेपी हो चाहे आम आदमी पार्टी हो।
कुछ ही नहीं है, कोई सुनवाई, कोई सरकारी, चाहे कोई भी हो, कोई भी हो, कोई भी हो, कुछ भी।
अच्छा, तो देखिए जिस तरीके से लोग बता रहे हैं कि उनको कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। एक तरफ जहां मतदान का समय आता है तो हर नेता जो है आकर के खड़ा हो जाता है कि हमें मतदान जरूर करिए, लेकिन जिस तरीके से जब काम की बारी आती है, धरातल पर काम दिखने की बारी आती है तो सब गायब हो जाते हैं। तो जिस तरीके से हमने आपको बताया कि वाकई हम यहाँ पे चर्चा करने आए थे कि केजरीवाल पर जो आरोप लग रहे हैं उसको लेके आम जनता की क्या राय है, लेकिन यहाँ जनता ने बताया कि उनको कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सब राजनेता तो अपने अपने घरों को चमका रहे हैं, लेकिन आम आदमी की सुनवाई कहीं नहीं हो रही है। ऐसे तमाम खबरों से हम आपको रूबरू कराते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे Saugandh TV पर। कैमरा पर्सन सचिन के साथ आस्था तिवारी।
काम तो।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।